Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में आपको अ गिफ्ट ऑफ chappals का सेकंड पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारे चैप्टर को। Okay, so Mridu crept up to the window. Lalli was sitting a little distance away, awkwardly holding her violin and bowstring, her elbows jutting out and her eyes glazed with concentration. Okay, अब क्या होता है यहाँ पे कि जो मृदु होती है ना, वो क्रेप्ट अप, क्रेप्ट का मतलब होता है जब आप दबे पाँव चलते हो जिससे किसी को पता ना चल सके कि आप उसकी तरफ आ रहे हैं। तो मृदु भी वही करती है, वो दबे पाँव जाती है कहाँ, विंडो की तरफ। ओके, अब जब वो विंडो से झांकती है तो क्या देखती है कि जो लल्ली थी ना, वो कहाँ बैठी हुई थी, विंडो से थोड़ी दूरी पर बैठी हुई थी और उसके हाथ में एक वॉयलिन था, उसके हाथ में वॉयलिन था and bow string. Okay, bow string क्या होती है, बो स्ट्रिंग जिससे हम वायलिन को बजाते हैं वो स्टिक होती है, ठीक। तो बो स्ट्रिंग थी उसके हाथ में और वो बहुत ही अजीब तरीके से, ऑकवर्डली मतलब होता है अजीब तरीके से, उस वायलिन को पकड़ी हुई थी। ओके, और बो स्ट्रिंग को ना उसके जो एल्बोज थे वो क्या हुए थे, बाहर निकले हुए थे, क्योंकि जब हम बजाते हैं तो हमारे जो एल्बोज़ हैं वो बाहर की तरफ निकल जाते हैं, तो वैसे ही निकले हुए थे उसके भी एल्बोज़। और उसके जो आईज़ थी ना वो चमक रही थी क्योंकि वो बहुत कंसंट्रेट होकर अपने काम को कर रही थी, बजा रही थी वायलिन को। In front of her with most of his back to the window was a bony figure of music master. अब वल्ली, जो लल्ली है उसके सामने कौन था, उसके सामने थे म्यूज़िक मास्टर उसके, जो कि बोनी फिगर मतलब बहुत दुबले पतले थे। He had a mostly bald head. अब उनके तो मोस्टली बाल ही नहीं थे सिर पे, बाल्ड मतलब होता है without hair. With a fringe of oil black hair falling around his ears and an old fashioned tuft. Okay, उनके बाल कहाँ से थे, उनके बाल थे कानों के पास, कानों के अराउंड थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस तरह से ऊपर नहीं है लेकिन यहाँ पे है, ठीक है। और उन्होंने क्या किया था, पीछे जो पूरा बाल है उसको टाई मतलब बांध लिया था एक तरह से, ये चोटी टाइप का कह सकते हैं, उसे टफ्ट बोलते हैं। तो जो उन्होंने नॉट लगाया था पीछे उसे बोलते हैं टफ्ट। और ये बहुत ज़्यादा ओल्ड फैशन लग रहा था और उनके बाल जैसे थे ऑयली थे और ब्लैक थे। A gold chain gleamed around his leathery neck. एक गोल्ड चेन उन्होंने अपने नेक में पहना हुआ था। उनका नेक जो था वो बहुत ज़्यादा हार्ड था, इस वजह से लेदरी नेक यहाँ पे बोला गया है। वो चमक रहा था गोल्ड चेन, ठीक है। एंड अ डायमंड रिंग, और एक डायमंड रिंग पहनी थी उन्होंने अपने हाथों में जो कि चमक रही थी। As is as it glided up and down the stem of violin. Stem मतलब जो तार होती है वायलिन की, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं ये तार है, ठीक। तो ये जो तार होती है जब वो बजा रहे थे अपने वायलिन को तो उनके हाथ ऊपर नीचे हो रहे थे, तो उससे उनका जो डायमंड रिंग था वो भी चमक रहा था। A large foot stuck out from beneath his gold bordered vesti edge. Vesti मतलब होता है धोती, तमिल में धोती को वेस्ती बोलते हैं। तो उनके वेस्ती जिसका बॉर्डर कैसा था, गोल्ड था नीचे से, उनके वेस्ती मतलब नीचे आप देखते अगर तो वहाँ से नीचे से क्या इनका एक बड़ा सा फूट मतलब उनके पैर जो थे वो दिख रहे थे। And he was beating time on the floor with the scrawny big toe, और उनके जो टो थे मतलब ना, जो उनके अंगूठे थे, ठीक है, अंगूठे थे उनके, जो कि बड़े बड़े थे और स्क्राउनी मतलब पतले थे। तो उससे वो क्या कर रहे थे, ताल दे रहे थे। बीटिंग मतलब होता है ताल देना, कहाँ पे दे रहे थे, फ्लोर पे दे रहे थे। क्योंकि आप देखेंगे म्यूज़िक मास्टर की कि वो अपने हाथ से, पैर से प्रैक्टिस किया करते हैं, तो वो ऐसे ही वो कर रहे थे। He played a few notes. अब उन्होंने क्या किया, कुछ म्यूज़िक का पार्ट, नोट मतलब म्यूज़िक का पार्ट अपने वायलिन पे प्ले किया। Lalli stumbled behind him on her violin. अब लल्ली ने क्या किया, स्टम्बल्ड मतलब उसको रिपीट किया अपने वायलिन पे, which looked quite helpless and unhappy in her hand. अब ये क्या लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा हेल्पलेस क्या लग रहा था, वायलिन। यहाँ पे वायलिन की सिचुएशन बताई जा रही है कि वायलिन जो था बहुत ज़्यादा हेल्पलेस था और अनहैप्पी था। ओके, वल्ली के, लल्ली के हाथ में, क्योंकि जो लल्ली थी ना वो उसको अच्छे से बजा नहीं रही थी एंड उसको बहुत ही अजीब तरीके से पकड़ा हुआ था। तो अगर हम अच्छे से बजाएं तो उसे भी अच्छा लगेगा कि हाँ अच्छे हाथों में है, तो वही चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है। व्हाट अ डिफरेंस, कितना ज़्यादा डिफरेंस था। The music master's note seem to float up and settle perfectly into the invisible tracks of melody. अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, it was like the wheels of a train fitting smoothly into the rail and whistling along as Ravi said. जैसा रवि ने कहा था कि जो म्यूज़िक मास्टर के नोट थे, उनके जो म्यूज़िक का पार्ट था, वो ऐसा लग रहा था जैसे इनविजिबल ट्रैक, वो ट्रैक जो दिख भी ना रहा हो उस पर ट्रेन जो है बहुत ही स्मूथली अच्छे से चल रही है। लेकिन जो लल्ली का सॉन्ग था, जो लल्ली की मतलब वायलिन की आवाज़ थी, वो ऐसी लग रही थी जैसे मानो ट्रेन जो है वो ट्रैक से ही उतर गया, ठीक। क्योंकि जो म्यूज़िक मास्टर थे उनके जो आवाज़ आ रही थी वायलिन से वो बहुत मेलोडी, बहुत प्लीजेंट थी सुनने में, और जो लल्ली का था वो बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट कर रहा था। ओके, अब आगे क्या बताया जा रहा है, Mridu stared at that huge beringed hand moving effortlessly up the violin's stem making lovely music. अब जो मृदु है वो क्या करती है, देखती है बड़े बड़े हाथों को, किसके, म्यूज़िक मास्टर के, जिसमें उन्होंने रिंग पहना हुआ था। बी रिंग मतलब जिस हाथों में उन्होंने रिंग पहना हुआ था, और वो हाथ मूव कर रहे थे, क्यों, क्योंकि वो वायलिन बजा रहे थे और बहुत ही अच्छी म्यूज़िक उसमें से आ रही थी। Thwack there was Lalli derailing again. अब एक आवाज़ आती है स्वैक मतलब बहुत बुरी सी आवाज़। अब यहाँ पे क्या है, ड्रियलिंग मतलब होता है फिर से एक बार लल्ली का जो ट्रेन का ट्रेन है वो अपने ट्रैक से फिर से उतर रही है। ओके, तो यहाँ पे वही बताया गया है। Amma came a wail from the gate, अम्मा ओ। अब क्या होता है कि सडनली एक मतलब आवाज़ आती है, वेल मतलब होता है जब कोई पेन में बोलता है, चिल्ला के बोलता है, ठीक है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि गेट से एक आवाज़ आती है, अम्मा अम्मा ओ, ठीक। अब देखते हैं ये आवाज़ किसकी थी। Ravi send that beggar away. अब यहाँ पे अम्मा जो है वो क्या कहती हैं रवि से, उनकी मदर, कि उस बैगर को मतलब भिखारी को जो कि गेट पे आया उसको भेज दो। Cried his mother from back veranda. उसके मदर कहाँ से चिल्लाती हैं? पीछे के वरांडा से। Where she was chatting with Tapi, जहाँ पे वो तापी से बात कर रही थी। He has been coming here every day for the past week and it's time he found another house to beg from. Okay, मतलब वहाँ पे ये बता रही हैं कि इनकी मदर जो है वो कह रही हैं कि ये जो है एक वीक से हमारे यहाँ आ रहा है और मतलब इसको मतलब भीख मांगने के लिए हमारे यहाँ आता है, लेकिन अब ये टाइम है कि वो अब दूसरा घर ढूंढ ले जहाँ से वो भीख अपनी मांगेगा। पाती एक्सप्लेन्ड टू तापी। अब यहाँ पे पाती जो ग्रैंड मदर हैं वो कहाँ किसको एक्सप्लेन करते हैं? तापी को। Mridu and Meena followed Ravi out. अब जो मृदु है एंड मीना है वो क्या करते हैं? रवि को फॉलो करते हैं, क्योंकि रवि बाहर जा रहा होता है उनको भगाने के लिए। The beggar was already in the garden. Beggar जो भिखारी था पहले से ही गार्डन में था और जो गार्डन था ना वो घर के पार्ट में ही आता था, तो ऑलरेडी वो घर के अंदर ही था। Making himself quite at home. Quite at home का मतलब होता है कंफर्टेबली, जब आप कंफर्टेबल फील करते हो तो बोलते हैं क्वाइट एट होम, ठीक। तो वो अपने आप को बहुत कंफर्टेबल फील कर रहा था वहाँ पे। He had spread his upper cloth under the neem tree. उसने क्या किया था, उसने अपने ऊपर का जो पार्ट का कपड़ा था उसको नीम ट्री के अंडर बिछा दिया था। And was leaning against its trunk. और जो उसकी बॉडी थी नीम ट्री की उसके सहारे लेकर, उसका टेक लेकर वो उसी पे बैठ गया। Apparently prepared to take a little snooze while he waited for the alms to appear go away. Okay, अब क्या होता है कि यहाँ पे वो क्या करता है, वो प्रिपेयर हो रहा था किसके लिए, स्नूज मतलब कि थोड़ा सा वो झपकी लेने के लिए, शॉर्ट स्लीप ओके बोलते हैं, तो उसको लेने के लिए वो प्रिपेयर हो रहा था। तभी क्या होता है वो मतलब वो कहता है जब तक मैं सोऊंगा तब तक हो सकता है कि जो आर्म्स है मतलब कि फूड हो या फिर कुछ भी वो लेकर आ जाए उनके ग्रैंड मदर। अब क्या होता है, suddenly go away said Ravi sternly. अब रवि कहता है बहुत ही सीरियस होके, स्टर्नली मतलब कि स्ट्रिक्टली कह देता है कि अब तुम यहाँ से जाओ। My Paati says it's time you found another house to beg. अब उन्होंने कहा है कि मतलब पाती ने, उनके ग्रैंड मदर ने कहा है कि अब तुम्हें दूसरा घर ढूंढ लेना चाहिए अपने भीख मांगने के लिए। The beggar open his eyes very wide and gazed at each of the children one by one. अब क्या होता है, जो बेगर होता है वो अपनी आँखों को खोलता है, बहुत बड़ी बड़ी आँखें उस खोलता है और हर चिल्ड्रन को एक बारी एक मतलब एक एक के बाद एक देखता है। The ladies of this house he said at last in a voice choked with feeling. अब क्या होता है कि वो बेगर क्या कहता है, ये इन घर की जो औरतें हैं इस घर की, वो बहुत ही चोक्ड वॉइस मतलब कि बहुत ही अंदर से मतलब कह सकते हैं रोने वाले आवाज़ में बोलता है।
एक तरह से आप कह सकते हैं भावुक होके बोलता है आर वेरी काइंड सोल, बहुत ही अच्छे आत्मा है, मतलब कि बहुत ही अच्छे हैं उन लोग, दया करते हैं। I have kept my body and soul together on their generosity for a whole week. अब यहाँ पे एक मतलब यहाँ सेंटेंस है कि kept my body and soul together, इसका मतलब ये होता है कि मैं अपने आप को ज़िंदा रख पाया हूँ, किसके वजह से, आप यहाँ की जो लेडीज़ हैं उनके वजह से। ओके, ऑन देयर जिनियोरिसिटी, इसका मतलब होता है कि उनके दयालुता के कारण ही मैं पूरा एक वीक ज़िंदा रह पाया हूँ। I can't believe that they would turn me away, और मैं बिलीव नहीं कर सकता कि वो मुझे यहाँ से भेजने के लिए कह रही हैं, मुझे यहाँ से जाने के लिए कह रही हैं। ही रेज्ड हिज वॉइस, उसने अपनी आवाज़ को और बढ़ाया। अम्मा अम्मा वो, अब वो फिर से पुकारता है अम्मा अम्मा वो, मतलब जहाँ पे वो था वहीं से पुकारता है। Said his wail might be but it certainly was not feeble. Okay, मतलब कि ये जो है आवाज़ जो उसकी थी वो ऐसा लग रहा था कि हाँ वो रो रहा है, पेन में है, लेकिन ये बिल्कुल भी फीबल मतलब बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं थी, मतलब ऐसा नहीं था कि जो उनकी ग्रैंड मदर थी वो सुन नहीं सकती थी, इतना आवाज़ सफिशिएंट था कि वो सुन सकती थी। It began in a deep strong rumble someone in his withered belly and came booming out of his mouth. So यहाँ पे विदर्ड बेली का मतलब होता है खाली पेट। ओके, यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि ये जो मतलब बेगर था वो अपने खाली पेट, ओके, ऐसा लग रहा था जैसे इसके खाली पेट से ये आवाज़ आ रही थी अम्मा अम्मा ओ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा भूखा था। ओके, और ये जो आवाज़ ऐसा लग रहा था कि इसके पेट से ही निकल के आ रही हो। ये बहुत ज़्यादा डीप आवाज़ थी और बहुत ही ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग आवाज़ थी जो कि सुनाई दे रही थी। नाउ नेक्स्ट हमारा है with its few remaining teeth stained brown with betel chewing. अब यहाँ पे आपको दिया गया है पहले तो रंबल, रंबल का मीनिंग यही होता है डीप साउंड। ओके, मतलब यहाँ पे यही बताया गया है कि ऐसा लग रहा था जैसे वो बोल रहा था, ऐसा नहीं लग रहा था कि उसका मुंह से आवाज़ आ रही है, ऐसा लग रहा था उसके पेट से सीधे आवाज़ आ रही है कि उसे भूख लगी है, खाना चाहिए, ठीक है। With its few remaining teeth stained brown with betel chewing. अब यहाँ पे उसकी टीथ के बारे में बताया जा रहा है कि जिस तरह से अगर हम बिटल मतलब होता है पान, उसको खाते हैं ना तो वो हमारे किस तरह से रेड हो जाते हैं टीथ, तो वहीं पे उसके जो टीथ है बिल्कुल इसी तरह हो गए थे। Ravi tell him there is nothing left in the kitchen. अब यहाँ पे क्या होता है, रुक्मणी बोलती हैं उनकी आंटी कि रवि उसे बता दो कि किचन में कुछ भी नहीं बचा है, and he is not to come again, tell him that, और उसे कह दो कि वो फिर बाद में ना आए कभी, टेल हिम दैट, उसे बता दो ये। She sounded fed up. Okay, मतलब कि वो बहुत ही ज़्यादा टायर्ड, मतलब ये बोल बोल के एकदम थक गई थी वो कि ये इससे कह दो ये चला जाए, और बहुत ज़्यादा अनहैप्पी थी।
फिर आगे क्या होता है, Ravi did not have to repeat it all to beggar. मतलब रवि को ये सब रिपीट नहीं करना पड़ता है बेगर को। क्यों? क्योंकि what his mother said had been easy for them all to hear. क्योंकि जो उन्होंने, उनकी मदर ने कहा वो सब कुछ बहुत ईजी था कि वो उन तक पहुँच गया, बेगर तक भी पहुँच गया और रवि तक भी, जो वहाँ पे खड़े थे सब तक वो बातें पहुँच गई, क्योंकि उनकी आवाज़ जो थी बहुत ज़्यादा तेज़ थी और वो चिल्ला के बोली तो उनके पास पहुँच गई। There under the neem tree, okay, जो कि उस नीम ट्री के अंडर बैठा हुआ था, उसको पता चल गया, मतलब बेगर को पता चल गया। The beggar sat up and sighed, okay, I will go, I will go, he said wearily. अब वो खड़ा हो गया एंड फिर क्या कहता है, मैं चला जाऊंगा, चला जाऊंगा। वियरली मतलब होता है कि बहुत ही टायर्ड होके बोलना, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थक गया था, तो वो बोला कि ठीक है मैं चला जाता हूँ। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो बेगर था ना वो उठता है, ओके, सेटअप मतलब उठता है, साइड मतलब होता है कि वो आ भरता है और क्या कहता है कि मैं चला जाऊंगा, चला जाऊंगा, वियरली मतलब बहुत ही ज़्यादा थके हुए आवाज़ में बोलता है। Only let me have a rest here under this tree. अब वो क्या कहता है, केवल मुझे इस ट्री के अंदर रेस्ट करने दो, मतलब ट्री के पेड़ के नीचे मुझे केवल रेस्ट कर लेने दो। Okay, the sun is so hot, जो सूर्य था बहुत ज़्यादा गर्म था सूरज। The tear the tar has melted on the road. So जिससे रोड बनते हैं उसको टार बोलते हैं। तो जो टार था ना वो भी मेल्ट मतलब पिघल गया था रोड पे, तो इस वजह से क्या था कि वो चल नहीं सकता था अच्छे से, और सन भी बहुत ज़्यादा हॉट थी। Okay, my feet are already blistered. Blistered मतलब होता है छाले पड़ जाना, तो उसके जो पैर थे उस पर ऑलरेडी छाले पड़ गए थे। He stretched out his feet to show large pink peeling blister on the sole of his bare feet. अब उसने अपना पैर जो है आगे किया और दिखाया कि ये देखो मेरे पैरों पे क्या है, ब्लिस्टर मतलब छाले पड़ गए हैं। I suppose he does not have the money to buy chappals. Mridu whispered to Meena Ravi. मतलब यहाँ पे जो मृदु है वो क्या कहती है मीना और रवि से कि आई थिंक इसके पास पैसे नहीं है जिसकी वजह से ये चप्पल नहीं खरीद सकता। Have you got an old pair in the house somewhere. अब यहाँ पे मृदु जो है वो मीना और रवि से पूछती है कि क्या इस घर में कोई ओल्ड पेयर है चप्पल का, या फिर तुम्हें कहीं मिला है। Okay, I don't know said Ravi. Ravi कहता है नहीं मुझे नहीं पता। Mine are too small to fit his feet. अब कहता है मेरे चप्पल तो बहुत छोटे हैं कि इसके पैरों को फिट आ जाएं, और I would have given them to him. अगर मेरे चप्पल फिट आ जाते तो मैं इसे दे देता, लेकिन फिट नहीं आएंगे। And his feet were larger than Mridu's and Meena. और मृदु और मीना के फीट से भी उसके पैर जो थे वो बड़े थे। The beggar was shaking out his upper cloth and tightening his dhoti. अब जो बैगर था वो क्या कर रहा था, सेक मतलब झाड़ रहा था अपने ऊपर वाले कपड़े को जो उसने ट्री के अंदर बिछाया था, और अपने धोती को टाइट कर रहा था, क्योंकि अब वो जान गया था कि अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा, बिकॉज वहाँ पे अब उसे कुछ नहीं मिलने वाला था।
He raised his eyes and looked fearfully at the road. अब वो अपनी आँखों को ऊपर करता है और क्या करता है, बहुत ही डरते हुए रोड की तरफ देखता है। Gleaming in the afternoon heat, क्योंकि जो आफ्टरनून हीट था वो बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा गर्म था और इस वजह से वो क्या करता है, रोड की तरफ देखता है, क्योंकि वो समझ गया था अब मुझे यहीं से जाना पड़ेगा और फिर से मेरे पैरों में छाले पड़ जाएँगे। और he need something on his feet, Meena said, her big eyes filling, it's not fair. अब मीना क्या कहती है, उसके आंखों में आंसू आ जाती है, आइज़ फिलिंग मतलब आंसू आ जाना, और वो कहती है कि इन्हें कुछ चाहिए पैरों में पहनने के लिए, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। ओके, अब यहाँ पे said Ravi, I am thinking about it, blubbering, it's not fair, it's not fair, is not, isn't going to help. Okay, अब यहाँ पे जो रवि है वो क्या करता है, ब्लर, ब्लबरिंग, ब्लबरिंग का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा इमोशनल होके रोने लगता है। वो कहता है ये बिल्कुल भी सही नहीं है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। ओके, हमें उसकी हेल्प करनी चाहिए। In two minutes he will be frying his feet on that road. अगर वो दो मिनट में, मतलब दो मिनट बाद अगर वो चला गया, ठीक है, या फिर दो मिनट भी वो खड़ा रह गया उस रोड पे, तो उसके जो पैर है फिर से एक बार उसके छाले पूरे पड़ जाएंगे। What he needs is a pair of chappals. तो उसे क्या चाहिए, एक पेयर ऑफ चप्पल चाहिए। So where do we get them, तो हमें वो कहाँ मिलेंगे। Come let's search the house. अब क्या कहता है रवि, चलो हम लोग ढूंढते हैं। He pushed Mridu and Meena into the house. वो मृदु और मीना को घर के अंदर ले जाता है। Just as she stepped into the veranda, Mridu's eyes fell on the old looking chappals. अब जैसे उन लोग बरांडा के अंदर जाते हैं वो क्या देखते हैं, मृदु की जो आंखें हैं वो कहाँ पड़ती हैं, उस ओल्ड ऑड लुकिंग चप्पल जो कि बहुत मतलब अजीब सा लग रहा था उस पर पड़ती हैं। She had noticed when she arrived. अब वो जैसे ही मतलब घर में आई थी स्टार्टिंग में, तो वो देखती है कि ये चप्पल किसके हैं, तो वही उसी चप्पल पे उसका ध्यान जाता है। Ravi she whispered to him, whose are those. तो रवि से धीरे से कहती है ये किसके चप्पल हैं। Ravi turned and glanced at that shabby looking but sturdy old slippers. Okay, Ravi क्या करता है, मुड़ता है और जल्दी से देखता है। ग्लांस मतलब होता है जल्दी से देखना, और शैबी लुकिंग मतलब होता है कि जो अच्छा दिखने में ना लगे, बट स्टर्डी, स्टर्डी मतलब होता है लेकिन वो कह सकते हैं मजबूत चप्पल था, ओल्ड स्लीपर था। तो वो देखता है जल्दी से, ही beamed and nodded. Okay, these are just the right size. वो मतलब कि कहता है कि अपना सिर हिलाता है और कहता है हाँ यही जो है राइट साइज है उस बगैर के लिए। He said picking them up. वो उठाता है चप्पलों को। Mridu and Meena followed him nervously back into the garden. अब मृदु और मीना बहुत ही नर्वस हो जाती हैं और उसको रवि को गार्डन तक फॉलो करती हैं, क्योंकि वो लोग बिना परमिशन के ही चप्पल को ले रहे थे।
Here said Ravi to the beggar. अब यहाँ पे रवि जो है बेगर से कहता है ये dropping the slippers in front of old man, उस बूढ़े आदमी के सामने वो जो स्लीपर्स था उसको मतलब डालता है और कहता है ये लो, wear these and don't come back, इसे पहन लो और कभी भी वापस मत आना। The beggar stared at that slipper. अब जो बेगर था वो देखता है स्लीपर्स की तरफ, hurriedly flung his towel over his shoulder. अब उसकी जो टावल होती है उसको अपने शोल्डर पे डालता है, pushed his feet into them and left. अब वो अपने जो मतलब पैर है उसको चप्पलों में डालता है और फिर वहाँ से चल देता है। Muttering a blessing to the childrens. अब वो क्या करता है, उन लोगों को आशीर्वाद देता है। Okay, in a minute he had vanished around the corner of the street. और कुछ ही मिनट में वो गायब हो जाता है। वैनिश मतलब होता है गायब हो जाना, उस स्ट्रीट से गायब हो जाता है। ओके, सो ये तो थी आज की पार्ट। सो स्टोरी थोड़ी लेंदी है, so I will make a third part for this chapter. Okay, and next chapter में हमारे चैप्टर पूरा फिनिश हो जाएगा नेक्स्ट पार्ट में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।